इस तरीके से देखिए, ये डाल ले लिए हैं कांजी वडा बनाने के लिए, और इसके लिए मैं छोटा सा कटोरी में एक कटोरी मुम डाल ली हूँ, ते कटोरी उड़त डाल ली हूँ, आप एदी चाहे तो पूरा मुम डाल से ही बना सकते हैं और इसको 6-7 घंटा के लिए पूरी तरीके से भिगा दिये थे, बहुत ज़्यादा दीख रही है, फुल गया है बढ़िया से, और बढ़िया से धो कि इसका पानी को मैं निकाल ली हूँ, और सब से पहले इसको पीस लेते हैं मिक्सी में, तो एकदम बारिक फाइन नहीं और बिना पानी डाले पीसना है, तो देखिए दाल को पीस के ले आए हैं, अब इसमें थोड़े से कुछ मसाले डालेंगे, तो उसके लिए इस तरीके से एक चुटकी हींग है, एक चुटकी हींग डालने से बढ़िया स्वाद आता है, और ये थोड़ा से खड़ा धनिया ह इससे भी बढ़िया स्वाद आता है, मैं थोड़ा से डाल दी हूँ, और उसके बाद थोड़े से इसमें मैं चिली फ्लेक से डाल रही हूँ, थोड़ा सा, और सभी चीछ को डालने के बाद इसको बढ़िया से फेट लेते हैं, अभी नमक नहीं डाली हूँ, नमक को थोड़ा बाद में डालेंगे ऐसे करके थोड़ा से फेट लेते हैं तभी हमारा जो बड़ा बनेगा बढ़िया से फलपी बनेगा इस तरीके से देखिए यह हमारा बढ़िया से फेट लिए हैं अब इसमें नमक डालके थोड़ा से और मिलाएंगे तो मैं थोड़ा सी इसमें नमक स्व जादा गिला नहीं हुआ है इसमें हमारा बड़ा बनाये जा सकता है लेकिन यदि आपका बैटर जादा गिला हो जाता है तो आप थोड़े से इसमें गेहूं का दो तिन चम्मच गेहूं का आटा डाल सकते हैं यह देखिए हमारा त्यार हो गया चलिए इसका बड़ा बना ले लाने के लिए तेल हमारा गरण हो गया है तो जो हाथ में बड़ा बना के रखें थे उसको ऐसे हाथ में ले लेना है देखेंशा कर के तील में क्छोन देमा है कि गया में पर को मिडियम गद अब करना है एक दम । भी नहीं रहना चाहिए और एकदम प्लो भी नहीं रहना चाहिए इसी तरीके से मैं बाकी और बड़ा को बना लेती हूँ इस तरीके से बड़ा हमारा बन के त्यार हो गया है बस इतना ही पकाना है अब इसको निकाल लेती हूँ और बाकी बड़ा को भी मैं इसी तरीके से बना के त्यार कर लेती हूँ ऐसी बड़ा नहीं बन पाता है तो आप इसको गोल गोल भी बना सकते हैं इसके देखिए पूरा बड़ा को बना के त्यार कर लिए हैं यह हमारा बड़ा बहुत ही बढ़िया साप्ट बड़ा बना है अब इसको क्या करना है इस तरीके से देखिए मैं साप पानी ली हूँ कम से कम एक डेल लिटर ले लिए हैं और इसमें बड़ा को डुबा देना है बड़ा को डुबा के इसमें कम से कम आधा गंटा तक से रख देते हैं तो इसमें जो तेल रहता है वो भी निकल जाएगा और बड़िया साप्ट बन जाएगा उसके बाद फिर हम इसमें कांजी में डाल की इसको सरो करेंगे. जितना आप कांजी वड़ा खाना चाहते हैं उतना ही पानी में डुबाएं बाकी आप इसको सुखा चट्नी के साथ भी बड़ा खा सकते हैं. इस तरीके से मैं ये बड़ा को डुबा दी हूँ और इसको ढखके आधा घंटा इसी में रहने देते हैं ऐसे करके बीच बीच में ऐसे करके थोड़ा कर देंगे उपर उठ जा रहा है इसलिए ऐसे करके ये देखिए इसको आधा घंटा पानी में इसी तरीके से भीगा के रख दिये थे और यह अच्छी तरीके से देखें फूल गया है अब इसमें से पानी को ऐसे करके निकाल देना है ऐसे करके यह देखें पानी निकल रहा है तो इसी तरीके से इसका पानी को सबसे पहले निचोड देते हैं यह देखें तभी तो इसमें कांजी में इसको डालें अब इसको साइड में कर देते हैं इसके बाद फिर यह हमारा कांजी बना के त्यार किये थे तो यह हलका से इस तरीके से फार्मेट हो चुका है लेकिन इसमें अभी हम बड़ा डाल के रखेंगे तो और बढ़िया से फार्मेट हो जाएगा यह देखिए तो इसको मैं एक बरत और बड़ा को इसी में डुबे रहने देना है और इसी में से फिर निकाल निकाल के सर्व किया जाता है खाते हैं और इसको दूसरे दिन खाने से और ही बढ़िया स्वादिश्ट लगता है यह इतना को मैं कांजी के साथ में इसको डुबा दि हूं इसको इसी पानी को ही कांजी बोला जाता है जो सरीर पेट पेट के लिए बहुत ही बढ़िया लाब दायक रहता है डायजिशन उसके बाद सिंसां तोड़े से और इसमें थोड़े से जीरा भूना हुआ जीरा पाउडर इसमें डाल देते हैं इस तरीके से यह देखें इसके बाद फिर इसमें थोड़ा से यह मैं पाउडर बनाई थी इसमें लाल मिर्ची है भुना जीरा पाउडर है और यह थोड़ा से चाट मसाला सभी चीज़े इसमें मैं डाल दी हूँ यह देखें तो इसी त तो इसको थोड़ा देर के बाद में खा सकते हैं, कल खा सकते हैं, कल खाने से और ही बढ़िया ये, फार्मेट हो जाएगा, तो खाने में बहुत ही बढ़िया स्वाधिश्ट लएगा, मैं एक बार सर्व करके दिखाती हूं इसको, इस तरीके से देखिए, इसको कैसे सर्व कर इसमें ले सकते हैं एक बड़ा या फिर दो बड़ा जितना काना रहेगा उसके बाद में फिर यह जो मसाला हम त्यार करके रखे हैं इसको ऐसे करके डाल देना है यह देखे हमारा कांजी बड़ा बनके त्यार हो गया है इसी तरीके सी इसको सर्व किये जाता है और ज्यादा पानी जाते हैं तो और ज्यादा और यह कितना बढ़िया साप्ट बना है एक बार मैं आपको तोड़ के दिखाती हूं यह देखें एकदम बढ़िया साप्ट बना हुआ है इसी तरीके से असानी से टूट जाता है और इसी का आप दही बड़ा भी बना के खा सकते हैं तो मैं दही बड़ा भी सारो करके बता देती हूं ये देखे इसका मैं दही बड़ा भी एक बार सारो करके बताती हूं ये देखे बड़ा निकाल लेना है इसके बाद फिर इसमें इसीच का तो दही बड़ा खाते हैं इसके बाद इसमें खुब सारा दही डाल देना है जितना आप प सकते हैं जितना पसंद करते हैं उतना ही डालें कि यह घर का बना हुआ है तो थोड़ा गाढ़ा बना हुआ है इसके बाद फिर इसमें हरा चटनी धनिया पत्ति और पुदेना का हरा चटनी है यह इसके बाद फिर इसमें भुना जीरा पौडर है लाल मिर्ची पौडर है सभी चीज को मैं इसमें मिला के पौडर बनाई हूँ इसको भी डाल देते हूँ इसके बाद फिर उपर से और इसमें थोड़ा से भुना हुआ जीरा पौडर डाल देते हैं जो खाने में बहुत ही बारिक सेव रहता है, उसको भी इसमें थोड़े से डाल देते हैं, तो बहुत बढ़िया लगता है दही बढ़ा में, यह देखें, इसके बाद फिर और उपर से इसको सजाने के लिए थोड़ा से और दही डालते हैं इसमें, इसके बाद फिर थोड़े से इसमें अनार के दाना भी डाल देते हैं, जो खाने में बहुती बढ़िया स्वादिष्ट लगता है, और दिखने में भी बढ़िया स्वादिष्ट लगता है, तो यह देखें हमारा दही बढ़ा और कांजी बढ़ा दोनों बन के त्यार हो गया ह तो आप लोग भी घर में इस होली इस तरीके से दही बड़ा बनाएए, कांजी बड़ा बनाएगे तो उसमें आप दही बड़ा का भी स्वाद ले सकते हैं और बहुती बड़िया टेस्टी लगता है घर में सब चीज सूध बनता है तो आप लोग भी बना के जरूर खाएं, पसंद आये तो लाइक करें, सेयर करें, सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूलें, धन्यवाद